नमस्कार इन्विसिन निउज में आपका स्वागत है आईए देखते हैं देश दुनिया की टॉप 10 खबरे जम्मु कश्मीर के पुंच सेक्तर में भारतिय सेना और पुलिस ने गुसपेटियों की बड़ी कोशिश को नाकाम कर दिया है दो आतंकियों को मार दिया गया है सीमा हैदर की जमानत याची का पर नोईडा पुलिस कानूरी राय लेकर सुरजपुर कोट में जमानत याची का खारिच कराने की तयारी कर रही है केंद्रिय जाच एजन्सी के दखल के बाद नोईडा पुलिस सतर कुई है सीमा हैदर के घर के बाहर साधे कपड़ों में पुलिस तैनात है हिमाचल के कुल्लू में बादल फटने की घटना हुई है इसमें एक व्यक्ति की मोथ हो गई और दो घायल हो गए बादल फटने के बाद आईबाड में आसपास के खड़े सभी वाहन पैग है रूस में क्रीमिया प्रीच के पास धमा कहोने की खबर आई है जानकारी के अनुसार इसमें कुछ लोग घायल हुए है उन्हें एम्बुलेंस से ले जाया जा रहा है इसके साथ ही क्रीमिया प्रीच का ट्रैफिक रोका गया है दिल्ली में बाड का खत्रा तल गया है यमुना का जलस्तर लगातार घट रहा है रूस में राजने की संकट अभी थमा नहीं अभी भी वह हलचल स्थिती बनी हुई है राज्जी की राजनिती में कुछ बदलाव भी आ सकता है एंसीपी अजित पवार गुट के कई मंत्री प्रखुल पटेल की अगवाई ने रविवार को शरत पवार से मिले पिछले कुस दिनों से यमुना का जलस्तर लगातार बढ़ रहा था शनिवार सुभा से जलस्तर में कमी देखने को मिल रही है ऐसे में यमुना किनारे के कई इलाके में जहाँ पानी बड़ी तादात में जमा हो गया है इन इलाकों में मास्के टोप वांड बीमारियों का खत्रा बढ़ गया है बिग बॉस OTT सीजन 2 में वाइल कार्ड एंटरी के बाद माहूल काफी बदल गया है विकेंड के वार के बाद एक और जहां पुराने रिष्टे तूटते नजर आए वहीं दूसरी और आशिका भाटिया भी काफी इमोशनल हो गई सुशान सिंग राजपूत की मोद के बाद सुर्ख्या बटोरने वाली रिया चक्रवर्ती ने रियालिटी शोओ MTV रोडीज 19 सेज जोरदार वापसी की है और एक गैंग लीडर की भूमी का निभाती नजर आई विपक्षी एकता कायम करने के जद्दो जहर में 26 विपक्षी दलो की आज बैंगलोर में बैठक शुरू हो गई है दो दीनों तो किया बैठक चलेगी ऐसी टॉप 10 खबरों के लिए देख चरेए NBC News धन्यवाद